तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस पंप को रिपेयर करने वाले हैं, जो कि तीन एच पी पच्चीस स्टेज का पंप है, तीन एच पी के ऊपर लगने वाला यह पंप। तो थ्री फेस मोटर पे यह पंप था, we four submersible motor का है, पच्चीस स्टेज का। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, चलिए सबसे पहले हम चेक करते हैं पंप चलने वाला है या नहीं। तो यह फाइव एम एम का पाना पाँच एम एम का लेना है और यहाँ पे लंकी बोल्ट्स पे लगा के इस पाने को और पंप को घुमाना है कि पंप फ्री घूम रहा है या नहीं। तो देख सकते हैं पंप जो है घूम भी नहीं रहा है, यानी कि जाम हो चुका है और इसमें प्ले भी पूरी तरह से ऊपर नीचे नहीं हो रही, इसलिए इस पंप को हमें पूरी तरह से खोलना होगा और फिर उसके बाद पता लगाएंगे कि इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम है, बाउल प्रॉब्लम है, Boosing प्रॉब्लम है या कुछ और। तो यह पच्चीस स्टेज का थ्री फेस Submersible motor का पंप है। तो पंप को खोलने के लिए सबसे पहले हमें एक हथौड़ी ले लेनी है कुछ इस प्रकार की, और फिर यहाँ पे सक्शन के ऊपर यहाँ पे हल्का हल्का सा हथौड़ी मार देते हैं, जिससे इसकी चूड़ी जो होती है, थ्रेडिंग चूड़ी आटा भी जिसको बोलते हैं, वह थोड़ा ढीला हो जाता है, जिससे पंप खोलने में हमें बहुत ही आसानी होती है। आगे की साइड भी हल्का सा टपोर दिया जाता है हथौड़ी से, और फिर इस सिगड़े पे इस पंप को टाइट करके सिगड़ा पाना से खोलते हैं। तो कुछ इस प्रकार का पाना ले लेना है, रिंच, और इसे सक्शन में लगा के सबसे पहले खोलते हैं सक्शन को। यदि सक्शन दोस्तों नहीं खुल रहा है तो हमें क्या करना है, साफ्ट और एक साफ्ट कुछ इस प्रकार का लेके और एक हथौड़ी लेके जिस साइड दोस्तों सक्शन खुल रहा है उस साइड हमें मारना है। हल्का हल्का सा मारना, इतना तेज भी नहीं मारना कि सक्शन जो है टूट जाए। हल्का से मारने से क्या होता है, इसका चूड़ी जो होता है थोड़ा सा ढीला हो जाता है और यह पंप देख सकते हैं आसानी से खुल जाता है। तो सबसे सक्शन को जल्दी से खोल लेते हैं। तो देख सकते हैं सक्शन जो है खुल चुका है, और फिर खोल के पंप को आगे की एनआरवी भी हमें खोल लेनी है, क्योंकि हम यदि एनआरवी नहीं खोलेंगे तो हमें नहीं पता चलेगा कि इसका भी बूस ख़राब है या बूस को चेक करने के लिए एनआरवी भी हमें खोलनी बहुत ज़रूरी होती है। और यदि एनआरवी नहीं खुल रही है तो वैसा ही साफ्ट लाग लेके हथौड़ी से मार के जिस साइड खुल रहा है उस साइड हथौड़ी से मार के इसका आटा जो है ढीला कर लिया जाता है, जिससे आसानी से एनआरवी खुल जाती है। तो देख सकते हैं बहुत पुराना पंप था, फिर भी एनआरवी इसकी नहीं खुली। तो उसके लिए हमें एक पाइप लेना है कुछ इस प्रकार का। मेरे पास दूसरा पाइप नहीं था तो मैंने पंप का ही तीस चालीस स्टेज के पंप का ले लिया पाइप। और फिर इस पाने के जहाँ पे हाथा होता है वहाँ पे पड़ा लगा देना है। और फिर इससे क्या होता है, लाग जो हो जाता है और बहुत ही हमें ताकत ज़्यादा नहीं लगानी पड़ती। तो आसानी से यह एनआरवी देख सकते हैं खुल चुकी है।
तो देख सकते हैं दोस्तों एनआरबी खुल चुकी है हमारी और इसमें एक मिडल जो भी निकला था जिसके अंदर यहाँ बूस बैठा हुआ है पीतल का। अब चलिए पंप को खोल के दिखाते हैं। तो देख सकते हैं यह पंप जो है 25 स्टेज का है, जिस जो कि वर्जिन बाउल से बना हुआ था। तो इस पंप को खोलने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे जो सक्शन पे जो कपल होता है उसमें देख सकते हैं खोल होगा यहाँ पे। तो इस होल में यह पाना जो है लगा दिया जाता है, जिससे क्यों लगाया जाता है, जिससे पंप को खोलते समय इसकी शाफ्ट जो है पूरी ना घूमे। और फिर इस पाँच एम एम के पाने से पाँच एम एम का एलंकी जो है खोल दिया जाता है, एनल के एलंकी बोल्ट, जिस साइड एलंकी बोल्ट खुलता है। और खुलने के बाद इसका स्लीव ये सब निकाल दिया जाता है। और फिर अब देख सकते हैं यहाँ पे वर्जिंग दाने का बना हुआ हैवी एम्पिलर और बाउल से पंप था ये बना हुआ। तो सभी एम्पिलर्स और बाउल को निकाल दिया जाता है यहाँ पे। यहाँ फोर नंबर का एम्पिलर था। तो चलिए जल्दी से यहाँ पे बम पंप से एम्पिलर और बाउल को निकाल देते हैं। यहाँ पे एक मिडल भी है। और यदि यह स्लीव नहीं निकल रही है तो आपको क्या करना है, पंप को उल्टा करना है और किसी लकड़ी पे या रबड़ की चीज़ पे इसको थोड़ा हल्का हल्का सा पटक देना है, जिससे आसानी से स्लीव और बाउल एम्पिलर निकल जाते हैं। ज़्यादा तेज़ भी नहीं पटकना, नहीं तो साफ्ट आउट हो जाएगी, जिसको हमें थ्रू करना पड़ेगा लेथ मशीन पे बाद में। तो इस एम्पिलर और बाउल को सभी को निकाल देना है। अब देख सकते हैं यहाँ पे क्या निकला है, गिट्टी जो है इस पंप के अंदर से निकली है, जो छोटी छोटी होती है। इसी वजह से पंप जो है ख़राब हो जाते हैं ज़्यादातर बालू और गिट्टी से। तो यहाँ इम्पेलर और बाउल देख सकते हैं आपस में चिपक चुके हैं और घिस भी चुके हैं। क्या प्रॉब्लम थी, या तो गिट्टी इसमें आ गई थी, बालू आ गया था, या तो यह पंप बिना पानी का ही चल रहा था, चलाया होगा तो जिससे गर्म होके आपस में इम्पेलर और बाउल चिपक जाते हैं। तो उसके बाद चलिए हम इस सेक्शन में जो बूस बैठा हुआ है उसको बूस को चेक करते हैं। तो बूस को चेक करने के लिए सिंपली वही प्रोसेस है हमें करनी है। सबसे पहले शाफ्ट को लेना है और इस शाफ्ट के अंदर इस सक्शन को डाल देना है और फिर सक्शन को यहाँ पे थोड़ा सा हिलाना है। तो देख सकते हैं थोड़ी सी जो प्ले हो चुके हैं, यानी कि बूस्ट चलने वाला है हमारा। लेकिन क्या पता बाद में दो चार महीने बाद फिर यह इस बूस्ट की वजह से हमें पंप को खोलना पड़ेगा और रिपेयर करना पड़ेगा। इस वजह से हमें बूस्ट को पहले ही चेंज कर लेना है ताकि हमें दोबारा पंप को ना खोलना पड़े इस बूस्ट की वजह से। तो सबसे पहले इस लाख से हम Boosing को निकालते हैं थोड़ा से, क्योंकि यहाँ पे रिपेयरिंग वाले के पास यदि कोई भी मशीनरी नहीं है तो आप सिंपली ऐसे बूस्ट को चेंज कर सकते हैं। आप बूस्ट को इंस्टॉल भी कर सकते हैं इसी शाफ्ट से और हथौड़ा से। तो कुछ इस प्रकार का शाफ्ट इसके ऊपर रखना है और फिर हथौड़े से आसानी से मार के इसको बूस्ट को बिठा देना। अब दोस्तों उसमें एक छर्रे को पार कर किया जाता है। तो बूस्ट यहाँ पे बैठ चुका है। कुछ इस प्रकार का 18 एम एम का छर्रा पार कर दिया जाता है। यदि हम छर्रा नहीं पार करेंगे तो क्या होगा, शाफ्ट में सक्शन डालेंगे तो देख सकते हैं बूस में जो कप्पल होता है वह जा ही नहीं रहा है, बूस जो है फ्री घूम ही नहीं रहा है, क्योंकि बूस जो है सिकुड़ जाता है, अंदर की तरफ दब जाता है। इसकी वजह से हमें इस छर्रे को पार किया जाता है, पार करना होता है। तो छर्रे को पार करने के बाद आपको दिखाते हैं। तो छर्रे को हम कुछ इस प्रकार से पार कर लेते हैं और फिर उसके बाद इस शाफ्ट में इस छर्रे को, सॉरी सक्शन को डाल के दिखाते हैं। तो देख सकते हैं बूस जो है बिल्कुल फ्री हो चुका है और इसमें थोड़ी सी प्ले भी है, थोड़ी सी प्ले तो रहती है। अब इस शाफ्ट को हमें क्या करना है, पॉलिश पेपर लगाना है। जो मिट्टी और कचरा जो है जमा हुआ था कप्पल और शाफ्ट में, उसको निकाल देना है। तो यह पॉलिश पेपर इस शाफ्ट और कप्पल पे लगा के इस शाफ्ट को साफ कर लिया जाता है। तो हमने पॉलिश पेपर लगा के शाफ्ट को साफ कर साफ कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार का ब्लैक बाउल हम यूज़ करने वाले हैं इस पंप में, फोर नंबर का। तो इस लाख पे हम पंप बनाने वाले हैं। तो चलिए पंप बनाते हैं जल्दी से। हम यहाँ पे सबसे पहले इस लाख पे हमें इस शाफ्ट को खड़ा कर देना है और फिर इस सक्शन को इस शाफ्ट में शाफ्ट में डाल देना है अंदर। हम देख सकते हैं।
फिर क्या करना है, एक बाउल सबसे ऊपर वाला लेके इसका ऊपर का जो डिश होता है प्लास्टिक का, इसको हमें निकाल लेना होता है, क्योंकि इस डिश को हमें इस सेक्शन में बिठाना है। कुछ इस प्रकार के थोड़ा सा हल्का सा मार के बिठा देते हैं। फिर चलिए सबसे पहले पहला इम्पेलर डाल के हम पंप बनाते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं चार एम एम की यहाँ पे प्ले रखता हूँ, चार एम एम की चाबी से माप माप के मैं पंप बनाता हूँ। फिर मापते हैं, यदि चाबी नहीं जा रही है तो कुछ इस प्रकार का वाइसर लेके इस इम्पेलर को ऊपर किया जाता है। फिर इम्पेलर को हम डाल के फिर माप की जाती है। तो देख सकते हैं चार एम एम प्ले हमें हमने रख दी यहाँ पे। यानी कि सिंपली आपको कुछ भी नहीं करना है किसी भी पंप को बनाते वक्त, केवल चार एम एम की चाबी आपको लेके और चार एम एम की चाबी से ही पंप बनाते चले जाना है और ऊपर एक डेढ़ एम एम या दो एम एम का प्रेशर दे देना है। तो यदि प्ले थोड़ी सी बढ़ चुकी है तो एक एम एम का वाशर निकाल के वहाँ पे थोड़ा आधा एम एम का डाल के प्ले हम घटा भी सकते हैं। तो चलिए दूसरे स्टेज बनाते हैं। दूसरा स्टेज में, सभी स्टेज में दोस्तों हम चार एम एम की चाबी से ही माप के पंप बनाते हैं। यानी कि हमारा अनुभव वाला काम नहीं, हमें फिक्स काम करना होता है कंपनी के अंदर। यदि अनुभव से हम काम करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा किसी भी पंप को बनाते समय, और उस अनुभव से इधर उधर थोड़ा बहुत सौ दो सौ माइक्रोन जो है इम्पेलर ऊपर नीचे रहेगा, जिससे हेड और वाटर डिस्चार्ज में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है। तो जल्दी से पंप बना लेते हैं सिंपली। यदि आप भी चार एम एम की चाबी से पंप बनाते हैं तो आप मोटर के ऊपर जो है बिल्कुल भी नहीं रखिए। यदि मोटर के ऊपर आप पंप बनाएंगे तो यह पंप गलत बनेगा आपका। केवल आपको यही करना है, आपको पूरा पूरा शाफ्ट जो है Boosing से टच करके रखना है, यानी कि प्ले नीचे बूस पे बिल्कुल भी नहीं रखना, केवल प्ले इम्पेलर पे ही चार एम एम की रखनी है। तो यहाँ पे पच्चीस स्टेज का पंप है, तेरह बाउल और तेरह इम्पेलर डालने के बाद इस पे हमें मिडल लगाना होता है कुछ इस प्रकार का। यह मिडल में बूस जो है सही बिठा हुआ है और उस सबसे पहले यहाँ पे स्लीव डाली जाती है और स्लीव कुछ इस प्रकार से तीस एम एम की स्लीव है, उसके अंदर ये चाबी कीवे में लगा दी जाती है और फिर इस मिडल को यहाँ पे फिक्स कर दिया जाता है। इस मिडल का काम होता है शाफ्ट को सपोर्ट में रखता है, यानी कि शाफ्ट जो है लंबा है ज़्यादा, इसलिए उसको आउट नहीं होने देता। और फिर उसके बाद पहला इम्पेलर यानी कि चौदहवां स्टेज फिर फिर भी हम बनाते हैं।
तो सिंपली आपको यही करना है। किसी भी मोटर यदि आप रिपेयरिंग करते हैं किसी भी पंप की, तो मोटर के ऊपर पंप मत बनाइए, कोई भी एक लाख बनवा लीजिए, या यानी कि साफ्ट जो है Boosing से टच रहना चाहिए। साफ्ट और Boosing और कप्पल के बीच प्ले आपको बिल्कुल भी नहीं रखनी है। उसके बाद जो है सभी इम्पेलर में चार एम एम की प्ले रख के आपको बिना टेंशन के पंप बना देना है। ये इस और गारंटी दोस्तों मैं लेता हूँ यदि पंप सक्सेस नहीं हुआ तो। और यदि चाबी जो है नहीं जा रही है तो वहाँ पे आप वाइसर का इस्तेमाल करके यूज़ करके इम्पेलर को आधा एक एम एम ऊपर ले सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए लास्ट स्टेज भी हम बनाते हैं लास्ट। तो पंप को आपको बीच बीच में घुमाते भी जाना है और चेक करते जाना है कि पंप हमारा जाम तो नहीं हो रहा। और जो हमने डिश निकाली थी बाउल से, उस बाउल को सबसे ऊपर रख देना है। अब दोस्तों यह पच्चीस एम एम की स्लीव, स्लीव का सेटिंग कैसे करना है, यानी स्लीव को साफ्ट से जो होती है उसको दो एम एम जो है स्लीव को ऊपर रखना है, क्योंकि इम्पेलर को हमें दबाना होता है दो एम एम नीचे की तरफ। तो साफ्ट से स्लीव को हमें दो एम एम रखना है, तो एक एम एम ऊपर है, तो उसके बाद एक एम एम का वाइसर रख के स्लीव को एक एम एम और ऊपर कर दिया जाता है। अब देख सकते हैं तो दो एम एम साफ्ट से स्लीव को हमें ऊपर रख के कीवे में चाबी रख दी जाती है और फिर टॉप वाइसर और एलांकी से टाइट कर दिया जाता है। और दोस्तों मैं एक डिटेल में यह वीडियो भी बनाऊंगा कि क्यों हमें प्रेशर जो है लगाना होता है पंप और पिलर में, पंप जो है वर्क कैसे करता है, पूरा फुल डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। तो उस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा। तो उसके बाद इस मिडल को कुछ इस प्रकार से हम रखते हैं और उसके ऊपर इस एनआरवी को। तो हमें बाउल में भी प्रेशर देना होता है ताकि बाउल के बीच से यहाँ पे पाइप हमें रखना है और यहाँ पे आपको चेक करना है एनआरवी में कि दो एम एम का गैप रहना चाहिए, क्योंकि स्लीव में हम दो, हमने दो एम एम का गैप रखा तो यहाँ पे भी दो एम एम का गैप रहेगा। तो यहाँ पे तीन एम एम का गैप है तो एक एम एम का हमने इस मिडल पे कट लगा दिया है और फिर इस मिडल और एनआरवी को इसके ऊपर रख के आपको दिखाते हैं कि गैप कितना एम एम का है। तो फिर से वहीं पे रख के पाइप को और आपको देखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो एम एम का गैप जो है हो चुका था। चलिए फिर से दिखा देता हूँ। तो दो एम एम का गैप यहाँ पे रखना है, क्योंकि जब चूड़ी को हम थ्रेडिंग को टाइट करेंगे तो बाउल जो है प्लास्टिक हमारा दो एम एम नीचे की तरफ दबेगा। और फिर इस पाइप को इस पंप के ऊपर लगा देना है।
कुछ इस प्रकार से, और एनआरबी को भी फिक्स लगा देना। अब इसको फिर से इसी सिगरा पाना पे हम चलिए टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पे आगे की तरफ हमने एक पाना लगाया हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो एम एम का गैप है, जो हमने दो एम एम का गैप रखा था। तो फिर पाने से रिंच से इस सक्शन को टाइट करेंगे तो अंदर का प्लास्टिक का जो बाउल होता है वो अंदर की तरफ दो एम एम दबेगा। तो चलिए फुल टाइट कर देते हैं इस पंप को। अब पंप को हमने फुल टाइट कर दिया तो देख सकते हैं पंप रिपेयर होके कंप्लीट हो चुका है। चलिए हम इसको चेक करते हैं। आपको सिंपली वही पाना ले लेना है पाँच एम एम का और फिर इसको घुमा के अब देख सकते हैं पंप जो है हमारा पूरा फ्री घूम रहा है। इसका प्ले भी देख सकते हैं तो तीन से साढ़े तीन में प्ले है। तो दोस्तों पंप हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा दबा।